किसान भाईयों आज मैं फिर एक बार नई वीडियो लेके हाजीर हूँ आज मैं जिला गाजीपुर में महस्पूर एक छेतर पड़ता है वहीं पे प्यांसु गोटफार में है मैं आज वहाँ पे आया हूँ और आपको सर्वेस भाई से मैं मिलवाने वाला हूँ और उनसे बा लाइकांती घंडी को दबाना ना भूलें ताकि हमारे नए नोटिफिकेस तर्थ आप तक आतानी से पहुँझ सकते हैं पहिया एक बार अपना संपर्क नंबर और जो है कि आपका जो लोकेशन है एड्रेस है वह बताएं अमारे दर्सकों को मेरा मोबाइल नंबर है अन्ठानवे अड़तीस एकानवे शत्तर अठारा जी जी और वार्टसप नंबर है तीरासी अठारा पचास पचीश्यालेश जी और ग्राम बीजवां पोष्ट महेशपूर जिला गाजीपूर जी यह फारम भिया इस्थित है जी जी मेरा संकित जैसे अगर कोई भाई आना चाहता है जी तो काठवा मोड बलियां माले रोड पर महेश पूच्चती बरमबबा के पास में यह फारम इस्थित तो दोस्तों आइए मैं इस फार्म की कुछ बर्बरी की बकरियां है तो आए मैं उनको दिखाने का आपको प्रयास करता हूं और देखिए उनकी खासियत य आप तक देखिए यह और दिनल ऑर्जीनल वर्बरी है अभी भरवरी के क्वाल्टी में अगर कोई क्वाल्टी का बर्बरी नहीं रखा होगा बीकित देच सकते हैं थन होगा रहें बहुत ही शुपर यह बच्चा दीने वालिए नहीं पक्चा यह दे चुकिए इसका बच् तो दोस्तों आप देख सकते हैं का फील सुन्दर है या जो ब्रीडर रहें का बरबरी का कई पीस है आपके पास बरबरी टोटल इसमें मेरे पास आठ पीस है यह आठ पीस है सबस्तों इधर देख सकते हैं यह काफी थुबसूरत है बरबरी की वकरी यह वाली यह बच्चा दियो है कि कसी पकड़े को फ्रॉब करत देने वाले कि इतना दिन में बच्चा करेगी दो मौएने में बच्चा करेगी जी है हमें गूंजित है है दो महिनें कर शेकितर आऊपने यह थीरा सबिक्रें है ठीसरा bunny कि अदिल हम कब करेंडी तो जोज़न करें करूब दोस्तों आप यहई सकते हैं काफी अच्छी बर्वरी दोस्ता इन्होंने कर रखी है और इनका जो भी है सिस्टम काफी अच्छा लगा मुझे और दोस्तों आपको कैसा लगा कमेंड में जरूर बताईएगा आपको अगर किसी तरह की जानकारी लेना हो बक्री पालन से जुड़ी तो भीया आप सर्वेज ब्यासे जरूर संपर्क क क्योंकि काफी उत्षक और काफी मेहनती किसान है और जो कि काफी कई दन कई धन्द ओं में यह जो कि मैनत करते अपने आपको और मैनत करने से अप इछे ने जटते हैं तो यह तो बच्चा देने वाणी लग रहे हैं कुछ ही कर दो सब्सक्चा देने तो दोस्तों इस तरीके का फार्म के अंदर बकरियां है वहिया के और अब हम चाहेंगे फिलाष्ट में चलते चलते वहिया का एक बार परिशे हो जाए तो आपके फार्म पे अगर कोई आना चाहता हो या आप से किसी तरह की जानकारी फार्म से जुड़ी या कोई बकरी ही ख आपको किसी तरह की जानकारी लेना हो किसान भाईयों तो आप कि Но alno cer be avait सरनकल करके अब भिषे जानकारी आसील कर सकते हैं अगर येदि आपको और बनाना हो इस तरीकी का या बकरी पालं से किसी तरहकी जारिकारी अगर लेना हो या कोई भखतना हो तो आप इनके मोबाई सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में कितना ही फिर किसी अन्य वीडियो में मिला जाएगा तब तक के लिए जय हिंद जय वारत जय जवान जय किसाथ